नमस्कार मैं हूँ वैस्ट नवी बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खबरों की और बढ़ने से पहले एक नज़र सुर्खियों पर जाने बिहार में आज पेट्रोल और डीजल के दाम सिक्षा विभाग के नए अपरमुख्य सचिव ने वीवी और कॉलेजों की बुलाई बैठक बिहार का इनामी बदमास यूपी में हुआ धेर बिहार नोईडा का ज्वाइन्ट आपरेशन नीट यूजी रिजल्ट में हुई गरवरी के सवाल पर एंटिये ने दी सफाई भारत ने आयरलाइंड को आठ विकेट से रौंदा इसके साथ ही बरते हैं साम तक की बड़ी खबरों की और विस्तार से आचार सहिता आज होगी खत्म सरकारी कामकाज में अब बढ़ेगी रफतार लोक्सभा चुनाव के चलते पिछले करीब तीन माह से देस भर में आचार सहिता लागू थी जिसकी वज़स से सरकारी कारी अलयों में कामकाज प्रभावित था अब आज गुरुवार को आचार सहिता खत्म होने के बाद सरकारी कारी आलयों में फिर से कामकाज अपनी गती में सुधार करेगा और लंबित कारी सुरू हो सकेंगे गौर तलब हे कि चुनाव आयोग द्वारा चुनाव की तारीकों की घोषना के बाद से ही आदर्स आचार सहिता लागू हो गया था इस दोरान चुनाव के आयोजन से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से जुरे सभी अधिकारियों और पदाधिकारियों के अस्थाना अंत्रन और तैनाती पर संपूर्ण परतिबंध लगा था शुक्षा विभाग के नए अपर मुख्य सचिव ने वी वी और कॉलेजों की बुलाई बैठक विशु विद्यालयों और कॉलेजों की स्थिती जानने और 2024-25 के प्रस्तावित वजट की रासी जारी करने को लेकर बिहार शुक्षा विभाग के नए अपर मुख्य सचिव ने तै कि ये गए बैठक में संबंधित पदाधिकारियों को समय पर भेजने के लिए सिक्षविभाग ने राजभवन को पत्र लिखे हैं आपको बता दे कि इस बैठक से पहले केके पाठक दौरा भी बैठक बुलाई गई थी हाला कि इस दौरान इस मामले को लेकर राजभवन और केके पाठक के बीच विवाद की खबरे सामने आने लगी बिहार का इनामी बदमास यूपी में हुआ धेर बिहार नोईडा का जौइन्ट ओपरेशन बिहार के बेगु सराय का वांटेड बदमास निलेस राय उत्तरप्रदेश के मुझपरपुर्नगर में पुलिस के इनकाउंटर में धेर हो गया है बिहार और नोईडा एस्टीएफ द्वारा किये गए जौइन्ट ओपरेशन में गोली लगने से घायल हुए निलेस राय के इलाज के दोरान मौथ हो गई मुझपरपुर्नगर के रतनपुरी थाना छेतर में बड़िघटना को अंजाम देने जा रहे तीन बदमासों की नोईडाज टीएफ और रतनपुरी पुलिस से मुटवेर हुई जिसमें बेगुसराय के दो लाख का इनामी बदमास मारा गया जबकि उसके दो साथ ही अंधेरे का फायदा उठा कर भाग खड़े हुए बदा दे कि निलेस राय बेगुसराय में गढ़हरा के बर रामपुर टोले का रहने वाला था और इस पर बेगुसराय सहित बिहार के कई थानों में रंगदारी जानले ने डकैती के सोलह से अधिक मामले दर्ज थे शनातक के लिए पी-उ की मेधा सूची 7-8 जून को होगी जारी शनातक में नामांकन के लिए पतना युनिवर्सिटी में करीब 12,000 के करीब आवेदन आये हैं जिसके बाद मेधा सूची 7-8 जून तक जारी कर दिये जाएंगे पहली मेधा सूची के नुसार 10-12 जून के बीच काउंसलिंग के साथ नामांकन की प्रिकरिया सुरू कर दी जाएगी साथ ही सभी ओरिजिनल सर्टिफिकेट के साथ उनकी फोटो कॉपी और चार पासपोर्ट साइज फोटो भी लेकर आना होगा लोगसभा 2024 में चार विधायक, दो राजिसभा सदस्य और एक MLC चुने गए MP उपचुनाव तय लोगसभा चुनाव का रिजल्ट घोसित होने के बाद बिहार की चार विधान सभा सीटों पर उपचुनाव होने तय हो गए हैं इसके अलावा राजि की दो सीटे और एक विधान परिसद की सीट पर भी उपचुनाव होने तय हैं इस बार के लोक्सभाचुनाव में दरजनों विधायकों ने अपनी किसमत आजमाई, जिसमें कई सफल रहे तो कुछ असफल हुए, वहीं सफल विधायकों की वजह से उनकी कुर्सियां अबरिक्त हो गई हैं, जिसे भरने की कवायत सुरू हो गई है, इस बार लोक्सभाचु वहीं हम के सनरक्षक वो पूर्व मुख्यमंतरी जीतन राम्मांजी इमामगंज के विधायक हैं, जो अब गया लोक्सभा सीट से लोक्सभाच पहुंचे हैं, जिसके तह तब इमामगंज में भी उपचुना होंगे, इसी तरह तरारी के विधायक आरा से लोक्सभाचीते ह इनके लोक्सभासदा से निर्वाचित होने के कारण तिरुहुत्स नातक निर्वाचन के लिए उपचुना होंगे, नीट यूजी रिजल्ट में विध गरबरी के सवाल पर NTA ने दी सफाई, मेडिकल प्रवेस परिक्षा नीट यूजी 2024 का रिजल्ट बुधवार को जारी किया गया, जिसके बाद से ही सोसल मीडिया पर NTA द्वारा जारी किये गए रिजल्ट पर सवाल खड़े किये जा रहे हैं, कई कोचिंग सेंटर सहित कैंडिडेट्स द्वारा रिजल्ट में गरबरी के आरोप भी लगाये जा रहे हैं, कि 720 में से 718 या 719 नंबर नीट किसी को कैसे मिल सकता है, पेपर आसान होने से लेकर एक एक्जाम सेंटर से कई टॉपर्स होने की बाद भी कही जा रही है, वही इन सब सवालों का अब NTA ने जवाब दिया है, NTA ने कहा है कि कुछ रिपरजेंटेशन मिले जिनमें छात्रों ने कोट केस का भी हवाला देते वे परिक्षा में कम समय मिलने की बात कही, पांच मई 2024 को वे परिक्षा में कई जगों पर पेपर लिग होने की अफवा उठी, जिसके चलते कई सेंटरों पर कुछ कैंडिडेट्स जबरन परिक्षा केंदर से बाहर चले गये थे, जिसकी वज़ा से छात्रों को एक्जाम म दिये गए हैं जिनको परिक्षा में कम समय मिला था इसी वज़से छात्रों का स्कोर 718 यह 719 है हारने के बाद चलका जदियू के पूर्वसांसद का दर्द बुधवार को बिहार के पुर्णिया से एंडिये गडबंधन के जदियू प्रत्यासी वो पूर्वसांसद संतोस कु संबोधित करने पहुंचे तो उनकी आखे भड़ाई उन्होंने पपुयादव को जीत की बधाई देते वे कहा कि जनता की नाराजगी की वज़ह से वह मात्र लगभग 23,000 वोट से हारे हैं कही न कहीं उनसे गलती हुई है उन्होंने आगे कहा कि हार के बाद भी वे जनता क कायम रहे बिहार के कई जिलों में मौसम ने ली अचानक करवट मौसम विभाग ने जारी की अलर्ट गुरुवार को बिहार के बारस से अधिक जिलों में मौसम ने अचानक करवट ले ली है नालंदा बाड गोपाल गंज मोतिहारी आरा सेकपूरा और वेतिया में सुबह तो साथ ही सेकपूरा, पटना, अरवल और सीवान में सुबह में बादल छाए रहे और तेज आंधी भी चली मौसम विभाग दौरा बिहार के नौ जिलों में आंधी बारिस और आकासिये बिजली का अलर्ट जारी किया गया है केंद्र सरकार में बिहार के हिस्से मिल सकती है कई बड़ी जिम्यवारी लोक्स भाचुनाव 2024 का जनादे इस अर्शे बाद बिहार के लिए सुबसंकेत लेकर आया है केंद्र में बनने वाली नई सरकार में बिहार के हिस्से में कई बड़ी जिम्यदारी मिलने की आसार न जड़ा रहे हैं बुधवार को NDA गटबंधन की बैठक में सामिल होने के बाद CMN 30 ने कहा कि हम NDA के साथ हैं और नई सरकार के बनने में देड नहीं होनी चाहिए वहीं केंद्र की सरकार में जड़ीू के सामिल होने से बिहार की जोली में कई नए प्रोजेक्ट आने की संभाव ना जताए जा रही है मसलन बिहार को विसेश राजी का दर्जा हो या विसेश पैकेज की बात बता दे कि इससे पहले भी अटल बिहारी बाजपे की अगवाय वाली गटबंधन की NDA सरकार के कारीकाल में भी एन टी पी सी बाड यूनिट हर्नौत रेल कारखाना मधेपुडा रेल फैक्ट री राजगीर आयूद कारखाना कोसी रेल पूल राजेंद्र नगर रेलवे स्टेशन जैसी कई बड़ी योजनाओं की सौगात बिहार को मिल चुकी थी इन सर्तों पर हो समर्थन नितीज को तेजस्वी का मैसेज लोकस भाचुनाव के नतीजों के बाद केंद्र में NDA की तीसरी बार सरकार बनने में बिहार के सीम और जेडियो उद्ध्यक्ष नितीज कुमार किंग मेकर की भूमिका में नज़रा रहे हैं अब जिसे लेकर तेजस्वी आदब ने भी सीम नितीज को डायरेक्ट मैसेज देने की कोसिस की है तेजस्वी आदब ने सोसल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट करते वे कहा है कि बिहार किंग मेकर बना हुआ है इसलिए बिहार में बिरुजगारी हटाने पला अबाध है किये गए 75% आरक्षन को सम्विधान की नौविन सूची में डालना राज के 87% से अधिक सांसद करोर पती 2024 के लोकसवाचुना में बिहार से चुने गए सांसदों में 87% से अधिक करोर पती हैं पतना साहिब से एक बार फिर से सांसद निर्वाचित हुए रवी संकर प्रशाद सबसे धनी सांसद हैं उनके पास 40 करोर की संपती है जबकि सबसे कम संपती गया से सांसद निर्वाचि हैं पुर्णिया से निर्वाचित हुए पप्पु यादव पर सबसे अधिक 41 केश दर्ज हैं हार के बाद निहा सर्मा ने पिता के लिए सेर किया मैसेज बॉलिवुड अक्टरेस निहा सर्मा के पिता और कॉंग्रेस उमिदवार अजीत सर्मा बिहार के भागलपुर से चुनाव हार चुके हैं हार के बाद अक्टरेस ने सायराना अंदाज में अपने पिता के लिए इंस्टाग्राम स्टोरी पर एक मैसेज सेर किया और साथ ही उनके पिता को सपोर्ट करने वाले सपोर्टर्स को भी धन्यवाद दिया सामने पहार हो सिंग की दहार हो की लाइनों से नहा ने अपने पिता का मनोबल बढ़ाया जो सोसल मीडिया पर काफी वाइरल हो रहा है पपू यादव से नाराज नहीं है कॉंग्रेस बिहार कॉंग्रेस अध्यक छखिलेश सिंग का बयान बुधवार को कॉंग्रेस प्रदेश मुख्याल एस सदाकत आस्रम में प्रेश्वारता के दोरान बिहार कॉंग्रेस के अध्यक छखिलेश परशाद सिंग ने पपुयादव के निर्दलिये चुनाव लडने से कॉंग्रेस की नाराजगी पर सवाल पूछे जाने पर कहा कि अ एक सीट को भी हम अपने खेमे में मानते हैं उन्होंने आगे कहा कि अभी अधिक से अधिक सांस जोडने का समय है भारत ने आयरलैंड को आठ विकेट से रॉंदा टीटी वर्लकप दो हजर चौबिस के आठवे मैच में भारत ने आयरलैंड को आठ विकेट से हराया उवरो में सिर्फ 96 रन बना कर धेर हो गई। वहीं इस लक्ष को भारत ने सिर्फ 12.2 ओवर में दो विकेट के नुकसान पर 97 रन बना कर जीत हासिल कर लिया। बिहार में आज पेट्रोल और डीजल के दाम... वहीं अगर राज़धानी पत्ना की बात करें तो पेट्रोल के दाम में 35 पैसे और डीजल के दाम में 33 पैसे की कमी देखने को मिली है। पतना में आज पेट्रोल का दाम 105.18 रुपे है जबकि डीजल का दाम 92.04 रुपे है गया में पेट्रोल 106.25 और डीजल 93.05 रुपे है दरभंगा में पेट्रोल का रेट 106.03 रुपे जबकि डीजल 92.82 रुपे है जबके डीजल 92.58 है बीते दिन हमारे दोड़ाप ऊछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम हैराज की सोर महतो रवी कुमार, राम बिट्टु कुमार, रंजीत मिस्रा, राकेश मिस्रा, उमेश रीच सिदेव, मुहम्मद साकिर हुससेन, गोनर सर्मा, जीतेंदर ठाकुर, विद्यानन्द कुमार इसके साथ ही बरते हैं आज के सवाल की ओर आज का सवाल है, बुधवार को हुए आयरलाइंड और भारत के T20 वर्ल्ल कप के मुकाबले में, रोहित सर्मा का प्रदर सन आपको कैसा लगा? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्षन बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे बिहारे निूज और साथ ही अगर आप YouTube से देख रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बूक से देख रहें तो पेज को लाइक करना ना भूले धन्यवाद